कहिए कैसे हैं आप? patience kaise rakhe? बहुत इम्पेशेंट हो गए हैं लोग, बहुत इम्पेशेंट हो गए हैं। देखिए, आप माने चाहे ना माने, एक ये कड़वी सच्चाई है कि हम सब बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो गए हैं, मतलब patience ही नहीं रही। आज की वीडियो जो मैं बनाई है ना, ये वाली patience kaise rakhe, इसी बारे में है। देखिए, अगर आप इस वीडियो को पेशेंटली देखेंगे ना तो यकीन मानिए बहुत कुछ सीख सकते हैं कि हम patience kaise रख सकते हैं। देखिए, जो मेन रीजंस हैं ना वो तीन होते हैं इम्पेशेंट जब हम होते हैं। एक तो हम खुद की वजह से, एक सामने वाले की वजह से, और एक सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि हम इम्पेशेंट हो जाते हैं। अब खुद की वजह, जैसे मान लीजिए कि नेट नहीं चल रहा, नेट स्लो चल रहा है बहुत ज़्यादा, ऐसे गोल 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 घूम रहा है, हम क्या हो रहा है बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो रहे हैं, मतलब एकदम से उतावले कि क्या हो रहा है, क्यों नहीं चल रहा, मतलब बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। फिर सामने वाले की वजह से वो ऐसे कि जैसे मान लीजिए एक लेडी है, उसकी जो मेड सर्वेंट है वो लेट आई है, वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो रही है, बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो रही है। या एक फ्रेंड ने अपनी दूसरी फ्रेंड को व्हाट्सएप पे मैसेज भेजा और उसने जो दूसरी फ्रेंड है उसने रिप्लाई नहीं दिया, तो वो इम्पेशेंट हो गई कि मैंने इसको मैसेज भेजा, इसने मेरी मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं किया। या सिचुएशन को लेके, जैसे एक आदमी ने कहीं जाना है, उसकी फ़्लाइट ही लेट है या ट्रेन लेट है या सड़क पे इतना ज़बरदस्त जैम है, मतलब ये दूसरी सिचुएशन हो गई ना, इसको लेके वो इम्पेशेंट हो गया। देखिए, patience रखना ये हमें थोड़ी ना सिखाया जाता है, ना हमारे पेरेंट्स सिखाते हैं, ना कोई स्कूल में इस तरह का लेक्चर होता, ना स्कूल में टीचर हमें पढ़ाते हैं, ये चीज़ हमें कोई सिखाता नहीं, इसलिए बचपन से लेकर बड़े होते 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 तक ये डेवलप होती जाती है, मतलब ठीक तो होती नहीं है ना, और और ज़्यादा होती जाती है, जबकि इसका ठीक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि देखिए क्या होता है कि एक तो अगर हम इम्पेशेंट होंगे, patience ही नहीं होंगी, तो हमारे रिश्ते आपस में ख़राब होंगे, हमारी हेल्थ, हमारी मेंटल हेल्थ खराब होती जाएगी ना। इम्पेशेंट होते हैं तो स्ट्रेस, टेंशन, मतलब दस तरह की प्रॉब्लम्स हमें घेर लेती हैं। और एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो ये है कि हमें आगे बढ़ने से रोकती है। ये जो हमारी, हम इम्पेशेंट हो जाते हैं ना, ये हमें आगे बढ़ने से, मतलब हमारे सक्सेस के राह में रोड़ा है, हम कोई डिसीजन नहीं ले पाते इसकी वजह से, मतलब इम्पेशेंट है ना, कोई डिसीजन सही से नहीं ले पाते, उसकी वजह से क्या होता है, हम आगे ही नहीं बढ़ पाते। तो तीनों लाइफ को बेहतर बनाने के लिए, ज़िंदगी में आगे अच्छा खुद को बनाने के लिए, अगर हम इम्पेशेंट रहेंगे ना तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें भी पता हो कि हम patience kaise rakhe. तो इसी बारे में आज मैं बता रही हूँ आपको कुछ बातें। तो वही जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि आप patience रखते हुए सुनिएगा। देखिए, जो patience है ना, संयम, एक युद्ध है अपने विरुद्ध, मतलब हमें किसी थर्ड पर्सन से नहीं लड़ना, किसी दूसरे से नहीं लड़ना, हमारी लड़ाई खुद से ही है। तो खुद से कैसे जीतें, यानी खुद को इससे बाहर कैसे निकालें, हम patience कैसे लाएं अपने अंदर, इसी बारे में ये वीडियो है। तो तैयार है ना आप, पूरी patience के साथ तैयार है ना? तो इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि एकदम पहले ना आप जो भी काम कर रहे हैं ना, मतलब अगर आपको सही मायनों में पता लगाना है कि मैं इम्पेशेंट क्यों हो जाता हूँ, तो एक बार थोड़ी देर के लिए थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए और कामों से जो भी कर रहे हैं एक बार बैठ जाइए, मतलब बैठ के सोचिए थोड़ा सा और चीज़ों से ध्यान हटा के ना, एकदम कूल, एकदम काम माइंड से, मतलब ठंडे दिमाग से। मतलब आमतौर पे क्या होता है, ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि हम ना मानते नहीं हैं कि मैं और इम्पेशेंट इम्पॉसिबल, मेरे में तो बहुत patience है, मतलब हम इस चीज़ को स्वीकार नहीं करते। पहले तो ये सोचना है कि क्या मैं इम्पेशेंट हूँ, मतलब इस तरह की एक बार और चीज़ों से थोड़ा सा <laughs> लंबे गहरे सांस लेकर, या आप चाह रहे हैं कि वन टू थ्री फोर थोड़ा सा मतलब खुद को कंसंट्रेट करके, ऐसे नहीं है कि ध्यान इधर उधर है और हाँ हाँ ठीक है बैठ गए, हाँ हाँ सोच लिया हमने, ऐसे नहीं, एकदम शांत, तो शांत गदाधारी भीम शांत, वो भी इम्पेशेंट हो जाते थे ना एकदम से। तो बिल्कुल patience रखते हुए हमें सोचना है। अब सोचना क्या है कि मैं इम्पेशेंट कब होता हूँ, यानी क्या चीज़ ऐसी है जो मुझे ट्रिगर करती है, जिसकी वजह से मुझे गुस्सा आ जाता है, मतलब मैं बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो जाता हूँ, उतावला हो जाता हूँ, अपना धैर्य खो देता हूँ, ऐसी क्या वजह है, और जब मैं हो जाता हूँ इस तरह से इम्पेशेंट तो मेरे साथ क्या क्या होता है, मतलब इस चीज़ को खुद ही सोचना है, खुद ही सोचना है इस चीज़ को। अब जैसे कि एक लेडी है, उसको जब भी बच्चा तंग करता है ना, वो इम्पेशेंट हो जाती है, उसको पता है, और उस वजह से उसको बहुत ज़्यादा ये आता है कि मैं इसकी पिटाई कर दूं, मतलब बच्चे को बढ़ के ना ठोक दूं, मतलब इतना गुस्सा आता है। अच्छा, जैसे बॉस है ऑफिस में, उनके जब वर्कर्स लेट आते हैं तो बॉस इम्पेशेंट हो जाते हैं, मतलब इतना गुस्सा आता है कि बस पता नहीं क्या कर दूं, मतलब इनको नौकरी से निकाल दूं। तो ये चीज़ है कि कब आता है, वही मैं बात कर रही हूँ ना, ये सोचना है कि मैं इम्पेशेंट कब होता हूँ, मतलब कब गुस्सा आता है और क्या क्या होता है। तो ये तो हमने सोच लिया, ये हमारा नज़रिया है कि मुझे ऐसा होता है। अब दूसरे की नज़रिए से सोचिए, दूसरे की सामने वाले के नज़रिए से। जैसे वो लेडी है, वो ये सोच रही है कि ये माई बहुत लेट आती है, मेड सर्वेंट उसकी, तो उसको बहुत गुस्सा आ रहा है। अब उसके नज़रिए से सोचे कि वो लेट क्यों आती है। वो लेट इसलिए आती है कि उसको कोई कन्वेंस ही नहीं मिलती, मतलब कोई रिक्शा नहीं मिलती, ऑटो नहीं मिलता, तो उसको पैदल आना पड़ता है। उसके नज़रिए से सोचना है। अब वहीं बॉस, बॉस क्या सोच रहा है कि भाई जो मेरा ये वर्कर है ये लेट क्यों आ रहा है, फिर वो ये सोच रहा है कि इसकी फैमिली में इसकी मदर की तबीयत ठीक नहीं चल रही, पता है मुझे, इसलिए ये लेट हो जाता है। तो चलो एक बार जब हम दूसरे के एंगल से सोचेंगे ना तो देखिएगा एकदम से ना हमारा जो माइंडसेट है जो बहुत ज़्यादा फ्लेयर अप हुआ हुआ है, जो बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हुआ हुआ है, जिसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, तो हम एकदम से ना थोड़ा सा चेंज हो जाएगा कि ओ ये तो ये रीज़न है भाई, फिर हमारे मन में उतना गुस्सा नहीं रहेगा ना, मतलब फ़र्क पड़ता है। देखिए हम यही सोच रहे हैं ना कि हम मतलब कैसे patience रखें, तो इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए हमने इस तरह से आगे बढ़ना है। अब खुद से बात करनी है कि ये जो मैं इतना इम्पेशेंट हो रहा हूँ या ये जो मैं इतनी इम्पेशेंट हो रही हूँ, क्या ये इतना ज़रूरी है, क्या ये इतना इम्पोर्टेंट है मेरा इम्पेशेंट होना, क्या इम्पेशेंट होने से सब ठीक हो जाएगा? मतलब अपने आप से ये पूछना है क्वेश्चन मार्क लगा के कि इस तरह से जो कर रहा हूँ क्या ये ठीक हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक आदमी है, वो ट्रैफिक जैम में फंसा हुआ है और इम्पेशेंट हो रहा है, तो वो ये सोचे कि क्या मेरे ट्रैफिक जैम में इस तरह से इम्पेशेंट होने से क्या ट्रैफिक जैम खुल जाएगा, क्या रेड लाइट ग्रीन लाइट में बदल जाएगी? अगर नहीं तो फिर क्यों हो रहे हो? अगर नहीं, वो इस तरह से नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं हो सकता, तो किस लिए हो रहे हो? या फिर इस तरह से भी सोचे कि ये जो मैं इस समय इम्पेशेंट हो रहा हूँ, जैसे लेडी है उसको बहुत गुस्सा आ रहा है अपने बच्चे के ऊपर कि मैं इसकी पिटाई कर दूँ, वो तंग कर रहा है, तो वो ये सोचे, मतलब इमेजिन करे कि मैंने मान लीजिए इसकी पिटाई कर दी, मुझे गुस्सा आ गया और मैंने इसकी पिटाई कर दी, फिर ये या तो घर से भाग जाएगी या फिर कमरा बंद कर लेगी, खाना नहीं खाएगी, पानी नहीं पिएगी, किसी से बात नहीं करेगी, कमरे से बाहर नहीं निकलेगी, एक दिन पूरा ये ऐसे करेगी, हम दरवाज़ा खटखटाते रह जाएंगे, पड़ोसियों को पता लग जाएगा। अब इससे क्या होगा? तो नुकसान ही हुआ ना। मतलब उस चीज़ की इमेजिनेशन कर ले कि अगर इस तरह से मैंने पिटाई की तो क्यों ना मैं इस समय खुद को शांत कर लूँ। फिर पिटाई करके अगर चीज़ें इतनी ज़्यादा और ख़राब होनी है तो क्यों ना अभी मैं ठीक हो जाऊं। तो मन को समझाना है कि कोई बात नहीं। जैसे एक आदमी जॉब के लिए उसने अप्लाई किया था, उसकी जॉब वहाँ नहीं लगी, तो वो बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो गया, तो वो खुद को ये समझाए कि भाई मुझे तो जॉब चाहिए, ये थोड़ी ना कि यही वाली चाहिए थी, अब ये नहीं मिली तो कोई बात नहीं, मैं और जगह ट्राई करूँगा। मतलब मैंने तो लाइफ में आगे बढ़ना है, मेहनत करनी है, तो ये जॉब नहीं मिली तो कोई बात नहीं। मतलब अपने आप को किसी ना किसी तरह से समझाना है। देखिए सिचुएशन से ना हमें भागना नहीं है, हमें उसमें भाग लेना है, मतलब उसका सामना करना है। सिचुएशन से भाग के क्या होगा, कोई भी फायदा नहीं है। देखिए जो चीज़ें हमारे हाथ में नहीं है उसको तो हम चेंज कर ही नहीं सकते। हाँ, जो चीज़ें हमारे हाथ में हैं उसको तो कर ही सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए फ्लाइट लेट है, वो हमारे हाथ में है क्या? नहीं है।
ट्रैफिक जैम लगा हुआ है सड़क पे, बहुत रश है, बहुत रश है, ये हमारे हाथ में है क्या? नहीं है। अब फंस गए तो हम फंस गए। अब जैसे एक आदमी है, थका हारा आया घर पे, घर पे आते ही उसने फ़ैन ऑन किया, एकदम से लाइट चली गई। अब लाइट चली गई तो एसी भी नहीं चल पाएगा, तो वो बहुत ज़्यादा मतलब इम्पेशेंट हो रहा है कि क्या है ये, लाइट है, मतलब लाइट वालों को कोसना शुरू कर दिया, बिजली विभाग को गालियाँ देनी शुरू कर दी, अनशंट बोलना शुरू कर दिया। उससे क्या होगा? जो चीज़ हमारे हाथ में नहीं है उसका तो हम कुछ कर ही नहीं सकते ना। तो इसके लिए क्या करना होगा, हमें थोड़ा सा टॉलरेट करना होगा, थोड़ा सा सहन करना होगा। देखिए patience का एक एग्जाम्पल मैं बताती हूँ आपको कि जैसे एक लेडी है, वो खाना बना रही है, अब उसने गैस को तेज़ किया हुआ है, फुल फुल स्पीड पे किया हुआ है, तो उससे क्या हो रहा है, तेज़ आंच पर खाना, एक तो जैसे सब्जी बना रही है वो, तो वो एक तो गल नहीं रही और ऊपर से जल भी रही है। और जहां उसने स्लो आंच पे किया, स्लो आंच का क्या मतलब हुआ, पेशेंटली, patience रखते हुए, क्योंकि बहुत patience चाहिए ना, वहां पे खड़े भी रहना पड़ेगा, सब्जी को धीरे धीरे चलाना भी पड़ेगा, है ना। ये थोड़ी ना कि एक बार रख दी तो बस ठीक है, फिर दस मिनट बाद ही देखेंगे, बार बार चलाना भी पड़ेगा, देखना भी पड़ेगा। तो जितना patience रख के धीमी आंच पर सब्जी को बनाएंगे उतनी टेस्टी बनेगी। परांठी का भी देख लीजिए, परांठी बनाते हैं, अगर हम तेज़ आंच पे बनाएं तो वो जल जाती है, आमतौर पे जली जाती है, और वहीं पे स्लो आंच पे बनाए तो क्या ब्राउन ब्राउन आती है, इतनी करारी करारी खस्ता रोटी बनती है। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए। भाई एक माली एक पौधे को मतलब पानी दिए जा रहा है, दिए जा रहा है, उसमें फल तो कब लगेगा, मौसम के आने पे लगेगा ना। ये थोड़ी ना कि आज सौ घड़े पानी डाल दिया तो चलो कल फल आ जाएगा। मैंने आज पौधा लगाया और मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि कल तो इसमें फूल आ जाएगा। आज पौधा लगाया, आज तो बीज लगाया मैंने, इतनी जल्दी थोड़ी ना होता है। संयम, देखिए ये जो धैर्य है, संयम है, एक ऐसा कड़वा पौधा है ना जिसमें मीठे फल लगते हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि patience रखें। हम क्या होता है, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। देखिए ये जो फ्रस्ट्रेशन है ना, ये मान के चलिए कि जैसे कुकर में स्टीम की तरह है हमारी जो फ्रस्ट्रेशन है। भाई जैसे सीटी बजती है तो वो फ्रस्ट्रेशन समझ लीजिए हमारे दिमाग की निकल रही है, वो ज़्यादा ज़रूरी है। और जहाँ सीटी नहीं बजी <laughs> फ्रस्ट्रेशन हमारे अंदर ही रह गई, मतलब बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गए हम, बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो गए हम, तो क्या होगा, कुकर फट जाएगा। फ्रस्ट्रेशन को अगर हेल्दी वे में, अच्छी तरीके से, पॉजिटिव वे में रिलीज़ करेंगे ना, फिर देखिएगा कितना अच्छा इम्पैक्ट आएगा। अब ये प्रश्न उठता है कि कैसे भाई, क्या करें हम हेल्दी वे में कैसे रिलीज़ करें। भाई जैसे एक आदमी है, वो ट्रैफिक जाम में फंस गया, बिल्कुल ही बीच में स्टक हो गया, आगे भी इतनी सारी गाड़ियाँ, पीछे भी इतनी सारी गाड़ियाँ, क्या करे। तो बजाय इम्पेशेंट होने के, गुस्सा करने के, अपना बीपी बढ़ाने के, वो शांत होके बैठ जाए कि भाई ये तो रोज़ की बात है। देखिए या तो मैं जल्दी आऊँ, थोड़ा सा एक घंटा पहले आऊँ तो ये मुझे ट्रैफिक नहीं मिलेगा, और अगर ये पॉसिबल ही नहीं है कि मैं जल्दी आ पाऊँ तो मेरे को ये सहन करना पड़ेगा। अब वो क्या कर रहा है, वो बेस्ट यही है कि अपना जैसे किसी को फ़ोन कर लिया मोबाइल पे, अपने किसी दोस्त को फ़ोन कर लिया, एक बार बात कर ली, मतलब हमने अटेंशन डाइवर्ट करनी है कि उस सिचुएशन से बाहर निकलना है, या फिर आसपास लोगों को देख रहे हैं कि वो क्या कर रहे हैं, भाई हमारे साथ और भी तो लोग फंसे पड़े हैं, वो किस तरह से इस सिचुएशन को हैंडल कर रहे हैं। या फिर और चीज़ें देखिए, जैसे वाइड एंगल से देखिए कि जैसे एक एम्बुलेंस फंसी हुई है वहाँ पे, वो बार बार सायरन बजाई जा रही है, फिर सोचिए कि बेचारे देखिए जो एम्बुलेंस में उनको कितनी प्रॉब्लम हो रही होगी, उनको कितनी जल्दी हॉस्पिटल पहुंचना है, और देखो ये बेचारी एम्बुलेंस यहाँ पे फंसी हुई है। मतलब अपना ध्यान अपने से हटा के इधर उधर लगाना है। या फिर जैसे घर पे हैं, नेट नहीं चल रहा और बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही है, क्या है गोल गोल घूमे जा रहा है, नेट नहीं चल रहा है, यहाँ तो यही हाल है, बुरा हाल है, मतलब हम कोसे जा रहे हैं, गुस्सा आए जा रहा है। तो क्यों ना बेस्ट यही है कि और कुछ काम कर लें। जैसे पेपर पेन लेके ही मान लीजिए बैठ गए और जो पॉइंट्स हमने जो भी काम उस पर करना है एक बार रफ उस पर लिख लिया पेपर पेन पे, और जहाँ पर हमारा कंप्यूटर रखा है वो टेबल देख ली कितनी गंदी हो रही है, चलो इसकी डस्टिंग ही कर देता हूँ। मतलब कहीं ना कहीं हमें उस अपनी जो फ्रस्ट्रेशन है, जो हम इतने इम्पेशेंट हो रहे हैं, इस चीज़ से ध्यान हटा के हमें थोड़ा सा आ, मतलब दूसरे एंगल से सोचना है, ताकि हम एक तो उससे भी बाहर निकल आए उस सिचुएशन से, मतलब हमें जो गुस्सा फ्रस्ट्रेशन है उससे बाहर निकल आए, प्लस हम कुछ क्रिएटिव भी करें। एक चीज़ और भी कर सकते हैं कि हम थैंकफुल रहें, भाई जो हमारे पास है, जितना प्राप्त है उतना पर्याप्त है। हम क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा की हपस होती है ना, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, तो हम उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा दुखी रहते हैं। इसलिए जो है ना बस वो ठीक है, कोई बात नहीं, जब समय आएगा दूसरा भी ले लेंगे। जैसे एक लड़का है, उसके पास मोबाइल तो है पर उसको चाहिए महंगे वाला और महंगे वाला चाहिए, उसकी वजह से वो बहुत गुस्सा रहता है, मतलब इम्पेशेंट रहता है कि मेरे को ये मोबाइल चाहिए। तो वो मान के चले कि अभी तो है मेरे पास ये वाला मोबाइल है, ये ठीक है ना, क्या प्रॉब्लम है, सारे फंक्शंस तो है इसमें, सारे काम मैं कर पा रहा हूँ, वो जब लूँगा तब लूँगा। मतलब अगर हम इस वे से थैंकफुल हो जाएंगे ना कि चलो ये तो है, ये भी नहीं होता फिर क्या होता। patience रखने के लिए करनी पड़ेगी हमें प्रैक्टिस। वो बोलते भी है ना कि practice makes a man perfect. तो प्रैक्टिस करते रहें, खुद को चैलेंज दें कि मैंने ये करना है, खुद को कैसे कि जैसे एक लेडी है और उसने ये चैलेंज किया है कि मैंने ना मतलब कल के दिन, जैसे संडे है मान लीजिए कल, तो मैं किसी को गुस्सा नहीं करूँगी, मतलब उसने खुद को ये चैलेंज दिया हुआ है। वैसे अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है और इसकी जो यूट्यूब वाली जो कम्युनिटी है आप वो रेगुलर देखते हैं, तो इसमें मैं कई बार होमवर्क देती हूँ, बहुत बहुत लोग पार्टिसिपेट करते हैं और बहुत इंजॉय भी करते हैं। उसमें जैसे अलग अलग होमवर्क्स होते हैं, तो उसमें ये भी एक बार दिया था कि भाई किसी को गुस्सा नहीं करना। देखिए संयम क्या है, एक युद्ध, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, अपने ही विरुद्ध, तो खुद को ही चैलेंज दे के हमें खुद को ही ठीक करना है। अब जैसे कि हम एक छोटा सा बच्चा है, उसके साथ वॉकिंग करें, वो कितनी धीरे धीरे छोटे छोटे स्टेप्स लेता है, उसके साथ चलें। patience बढ़ानी है ना हमें। हम बैंक जा रहे हैं, लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं, तो जो ज़्यादा लंबी लाइन है ना वहाँ पे खड़े हो, अपने patience को, मतलब मैं कितना अपने आप को चेक कर सकता हूँ। इम्पेशेंट नहीं होना, उसके लिए हमें आ, मतलब खुद को ही चैलेंज देना है और खुद को भी इस तरह का कि मैंने इसको अचीव करना ही है, मतलब इस तरह का चैलेंज देना है खुद को। या फिर एक चीज़ और कर सकते हैं कि दूसरों से राय ले सकते हैं, दूसरों की गाइडेंस ले सकते हैं कि आप किस तरह से करते हैं। अब जैसे एक लेडी है, उसका बच्चा छोटा है, बहुत छोटा है, और वो रात को बहुत रोता है, मतलब सारी सारी रात रोता ही रहता है, चुप ही नहीं होता। तो वो जो लेडी है उनके पड़ोस में भी एक और फैमिली रहती है, उनका भी बच्चा छोटा है, पर उसकी रात को रोने की आवाज़ नहीं आती। तो वो उनसे पूछ सकती है, भाई आप किस तरह से करते हैं, अभी मेरा बच्चा छोटा है, ये रोता रहता है, आपके बच्चा नहीं रोता, रोने की आवाज़ इसकी नहीं आती, आप किस तरह से करते हैं। उसमें क्या है, कई बार अच्छी सीख मिल जाती है ना, तो गाइडेंस ले लेनी चाहिए। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन को पक्का करना है, मतलब पूरा कॉन्फिडेंस है, हाँ हाँ इस, इसमें क्या मुश्किल है। ये जो आपने पॉइंट्स बताए हैं, आप ये सोचिए कि ये जो पॉइंट्स बताए ना, ये तो बिल्कुल ईजी है, तो मैं तुरंत कर लूँगा या तो मैं कर लूँगी, इसमें कोई मुश्किल थोड़ी ना है। भाई मैं भी बन सकता हूँ, मेरे अंदर भी आ सकती है patience, ऐसी कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, कर सकते हैं हम। विश्वास रखना है और फिर आगे बढ़ना है। देखिए बेबी स्टेप्स लेते हुए हमें आगे बढ़ना है और खुद को चैलेंज करते हुए खुद को चेंज करना है। और यकीन मानिए, जो खुद को चैलेंज देते हैं ना, वही खुद को चेंज कर सकते हैं। जो कंफर्ट जोन में रहते हैं, जो चाहते ही नहीं है, जिनको ये अभी लग रहा होगा कि ये क्या है, ये तो कुछ नहीं है, इससे तो कुछ नहीं होगा, तो वो कुछ कुछ कर भी नहीं पाएंगे। कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए। और ये भी नहीं है कि ये चेंज रातों रात हो जाएगा कि भाई आज आपने अप्लाई किया और कल से आप ठीक हो गए, ये भी नहीं है, समय लगता है। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि गोल अपने छोटे छोटे रखिए, मतलब बेबी स्टेप्स लीजिए। जैसे कि एक लेडी है, वो ये बोल रही है कि कल मैंने पूरे दिन गुस्सा नहीं होना, किसी से मैं गुस्से से बात नहीं करूंगी, आराम से प्यार से बात करूंगी। ये ना हो कि मैं तो पूरे महीने पूरे महीने किसी को गुस्सा ही नहीं करूंगी, पूरे महीने सबसे प्यार से बात करूंगी, ये पॉसिबल नहीं है। मतलब जो चीज़ सही है वो ही कीजिए, इसलिए छोटे छोटे लीजिए और खुद को मोटिवेट, पूरा कॉन्फिडेंस कि मैं कर सकती हूँ। ये नहीं है कि नहीं नहीं मेरे से नहीं होगा या ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, वो भी नहीं।
मतलब बेबी स्टेप्स लेके धीरे धीरे, और जब आपने अचीव कर लिया, अपना गोल अचीव कर लिया कि हाँ ये देखो मैंने ये टारगेट रखा था, कल मैंने पूरे दिन गुस्सा नहीं करना और मैंने गुस्सा नहीं किया, देखो कितना अच्छ-, कितनी अच्छी बात होगी कि मैंने गुस्सा नहीं किया, खुद को शाबाशी देनी है, अरे वाह ये तो कमाल कर दिया, ये तो बहुत अच्छी बात हो गई। मतलब खुद की पीठ थपथपानी है, खुद को मोटिवेट करना है, खुद को एनकरेज करना है, बहुत अच्छा लगेगा। देखिए जब गुस्सा आता है ना तो हमारी सारी अच्छाइयाँ ले जाता है, और जब सब्र आता है ना तो सारी अच्छाइयाँ ले आता है। आप बताइए आप क्या सोचते हैं कि patience kaise rakhe, ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो बेल आइकॉन है ना ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ ना आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।